गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Railway Model Set 3, जिसमें हम रेलवे से इम्पोर्टेंट सारे क्वेश्चंस जो भी gk gs से रिलेटेड है उसका जिक्र करेंगे। तो अगर अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए तो आइए शुरू करते हैं। question number first, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष कौन रहे हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद। देखिए मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद थे, ये सबसे अधिक समय तक तो रहे ही थे, साथ ही साथ ये सबसे युवा थे। क्या थे? सबसे युवा भी थे। देखिए ये एक्चुअली हुआ क्या था कि 1940 में ये राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष बने थे, ठीक है। फिर उसके बाद 1940 से लेकर 1945 तक कांग्रेस का कोई अधिवेशन ही नहीं हुआ था। तो इस तरह से ये छः वर्ष तक अध्यक्ष बने रह गए थे, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा दिन तक और सबसे युवा दोनों केस में आंसर कौन होगा? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद होगा। चलिए बात बाकी आगे बात करते हैं दादा भाई नौरोजी की। तो इनने तीन बार कांग्रेस की अध्यक्षता की है, ठीक है। कब कब? 1886 में, 1893 में और 1906 में। देखिए इनका जो ये 1906 वाला अधिवेशन है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यही उस 1906 वाले अधिवेशन में सबसे पहले स्वराज शब्द का प्रयोग हुआ था। स्वराज शब्द का प्रयोग हुआ था। तो कभी-कभी ऐसे भी क्वेश्चन आता है कि सबसे पहले स्वराज शब्द का प्रयोग कौन से अधिवेशन में हुआ था, तो 1906 के कलकत्ता अधिवेशन में हुआ था, ठीक है। और एक बात और याद रखिएगा दादा भाई नौरोजी के साथ साथ कि यही प्रथम पारसी अध्यक्ष भी थे। क्या थे? प्रथम पारसी अध्यक्ष भी थे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगर डब्ल्यू सी व्योमेश चंद्र बनर्जी की बात करते हैं तो ये दो बार रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले 1885 में और उसके बाद 1892 में। इन्हीं की अध्यक्षता में 1885 में कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन हुआ था, जो कहाँ हुआ था? बंबई में हुआ था और इसमें 72 मेंबर प्रेजेंट थे, ठीक है। चलिए अगर बात करते हैं सरदार, सरदार वल्लभ भाई पटेल का, तो इनका एक अधिवेशन जो याद रखने का है वो है 1931 का कराची अधिवेशन, ठीक है। और इसी 1931 के कराची अधिवेशन में किसकी बात हुई है? मौलिक अधिकार की बात हुई है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 2 है, किस भारतीय नेता ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, doctor Bhimrao Ambedkar. यही थे जो तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे। और किस तरह से? अछूतों के प्रतिनिधि के रूप में, अछूतों के प्रतिनिधि के रूप में। गोलमेज सम्मेलन की अगर बात करते हैं तो तीन गोलमेज सम्मेलन हुआ है, 1930, 1931 और 1932 में, ठीक है। जिसमें अगर महात्मा गांधी की बात करते हैं तो ये सिर्फ और सिर्फ दूसरे में अधिवेशन में भाग लिए हैं, जो कि 1931 था, ठीक है। और अगर तीनों गोलमेज सम्मेलन की बात करते हैं, एक और क्वेश्चन भी पूछा जाता है कभी-कभी एग्जाम में कि तीनों गोलमेज सम्मेलन के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो इंग्लैंड के जो प्रधानमंत्री थे तीनों गोलमेज सम्मेलन के समय वो थे जेम्स रैमजे मैकडोनाल्ड। ठीक है, जेम्स रैमजे मैकडोनाल्ड। और एक 1931 में एक और इंपॉर्टेंट बात है, 1931 में ही गांधी इरविन समझौता हुआ था, गांधी इरविन समझौता हुआ था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड। ढलवा लोहा में कार्बन की मात्रा कितनी होती है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए 2 से 2.5%। देखिए ढलवा लोहा जो कि क्या है, कास्ट आयरन। ठीक है, कास्ट आयरन ये सबसे निम्न कोटि का आयरन है, सबसे निम्न कोटि का है, क्योंकि जिसमें जितना कार्बन का परसेंटेज ज़्यादा रहेगा उतना ही वो निम्न कोटि का आयरन रहेगा, और जिसमें जितना कार्बन की प्रतिशतता कम रहेगी उतना ही वो अच्छे आयरन रहेगा। जैसे कि हम लोग पिटवा लोहा है, ठीक है, पिटवा लोहा की बात करते हैं तो ये उच्चतम क्वालिटी का लोहा है और इसमें 0.12 से लेके 0.25% तक कार्बन उपस्थित रहता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन का सबसे बड़ा रिफाइनरी कहाँ स्थित है? तो इसकी अगर बात करते हैं तो ये हल्दिया में स्थित है। हल्दिया कहाँ है? वेस्ट बंगाल में है, पश्चिम बंगाल में। और अगर हम इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की बात करते हैं, मतलब आईओसीएल का अगर बात करते हैं, तो ये 1959 में फाउंड आउट हुआ था और इसका जो हेडक्वार्टर है, मुख्यालय है, वो न्यू दिल्ली में है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। शक संवत ईस्वी कितने सन, कि, सन में कितने वर्ष पीछे है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी 78। देखिए अगर हम पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं शक संवत की, तो शक संवत है क्या? ये एक तरह का क्या है, कैलेंडर है, और जो कि भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर भी अभी यही है। ठीक है, कभी कभी यह भी क्वेश्चन आता है कि भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर कौन है, तो यही है शक संवत ही। अगर हम शक संवत की बात करते हैं तो इसको चलवाया था कनिष्क ने। ये कनिष्क जो था वो कुषाण वंश का शासक था। क्या था? कुषाण वंश का शासक था। और ये अपने शासक बनने की खुशी में 78 ईस्वी में क्या चलवाया था? शक संवत चलवाया था। ठीक है, इसका जो प्रथम माह होता है वो चैत होता है और अंतिम माह जो होता है वो फागुन होता है। देखिए साथ ही साथ शक संवत के साथ साथ एक और चीज होता है, एक तो होता है शक संवत और एक होता है विक्रम संवत। ठीक है, तो अगर आपको निकालना हो कि शक संवत और विक्रम संवत, तो जो अभी का साल है, जैसे कि अगर हम वही बात करते हैं कि 2020 है, तो अगर शक संवत निकालना होगा तो 2020 में से आपको 78 माइनस करना होगा। ठीक है, अगर शक संवत निकालना होगा तो ठीक है, और अगर विक्रम संवत निकालना होगा आपको तब क्या करना होगा, जो अभी अभी प्रेजेंट साल है उसमें अंठावन साल जोड़ना होगा। ठीक है, तो मतलब कहने का मतलब है अगर विक्रम संवत निकालना होगा तो अंठावन साल जोड़ना होगा और शक संवत निकालना होगा तो 78 साल माइनस करना होगा। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स।
कालिदास किसके शासनकाल में थे? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में कालिदास थे। ठीक है, अगर हम चंद्रगुप्त द्वितीय की और बात करते हैं तो इसी के दरबार में नौ रत्न भी रहते थे। ठीक है, नौ रत्न भी रहते थे इसी के दरबार में, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में। और एक और इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है चंद्रगुप्त द्वितीय के से कि इसी के समय में चीन का एक बौद्ध यात्री था। कहाँ का? चीन का एक बौद्ध यात्री था जिसका नाम था फाहियान। वो भी इसी के समय में, मतलब चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में ही भारत आया था। चलिए आगे बात करते हैं अगर अशोक की, तो अशोक को क्या बोला जाता है? अशोक को साथ साथ ही अशोक वर्धन भी बोला जाता है। ये कहाँ इसको बोला गया? पुराणों में। कभी कभी ये क्वेश्चन आता है कि अशोकों को पुराणों में क्या बोला जाता है, तो अशोक वर्धन बोला जाता है। ठीक है, और इससे एक बहुत इंपॉर्टेंट युद्ध है जो कि है कलिंग युद्ध। कलिंग युद्ध, और इसी के बाद इस माना जाता है कि कलिंग युद्ध में इतने सारे लोग मरे थे और इसी के बाद अशोक का हृदय परिवर्तन हो गया था। तो कभी-कभी ये क्वेश्चन आता है कि कलिंग युद्ध का जिक्र कहाँ से मिलता है, तो कलिंग युद्ध का जिक्र जो मिलता है अशोक के तेरहवें शिलालेख से मिलता है। ठीक है, कौन से शिलालेख से? तेरहवें शिलालेख से। चलिए अब बात करते हैं हम समुद्रगुप्त की। अगर समुद्रगुप्त की बात करते हैं तो इसको भारत का नेपोलियन कहा जाता है, भारत का नेपोलियन कहा जाता है। और साथ ही साथ इसको क्या कहा जाता है? कविराज भी कहा जाता है, कविराज भी इसी को कहा जाता है। और ये जो समुद्रगुप्त था वो क्या था? विष्णु का उपासक था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर अकबर की बात करते हैं तो अकबर क्या था? अकबर के बचपन का नाम क्या था? जलाल था। अकबर का बचपन का नाम जलाल था। और पानीपत की दूसरी लड़ाई अगर जो बात करते हैं, पानीपत की दूसरी लड़ाई 1556 ईस्वी में हुई थी। ये अकबर और हेमू के बीच हुई थी। ठीक है, किसके बीच? अकबर और हेमू के बीच पानीपत की दूसरी लड़ाई 1556 में। और अकबर के साथ साथ एक और इंपॉर्टेंट बात याद रखिएगा अकबर का कि इसने क्या किया था? दास प्रथा को और जजिया कर को, दोनों को इसने समाप्त कर दिया था। दास प्रथा और जजिया कर दोनों को समाप्त कर दिया था। ठीक है, और एक और इंपॉर्टेंट बात याद रखिएगा कि आपने तानसेन का नाम सुना ही होगा, जो एक प्रसिद्ध संगीतकार थे। तो ये तानसेन जो थे वो अकबर के दरबार में ही रहते थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, मलावी झील कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, तंजानिया। ठीक है, देखिए जो मलावी झील है वो तंजानिया में स्थित है और इससे जो संबंधित क्षेत्र है मलावी झील से वो कहाँ का है? मलावी तथा मोजाम्बिक। ठीक है, अगर हम बात करते हैं कनाडा की, तो कनाडा में कौन कौन से? तो कनाडा में सबसे एक इंपॉर्टेंट झील है रेंडियर झील। ठीक है, और एक और है बिनोपेग, बिनीपेग झील। ठीक है, ये दोनों कनाडा में है। अगर हम रूस की बात करते हैं तो रूस में कौन कौन सा झील है इंपॉर्टेंट? ओनेगा, और एक बहुत ज्यादा बार क्वेश्चन में पूछा जाता है बैकाल झील। ये दोनों याद रखिएगा रूस में। अगर ऑस्ट्रेलिया की बात करते हैं तो ऑस्ट्रेलिया से आपको एक याद रखना होगा आयर झील। आयर झील जो है वो कहाँ है? ऑस्ट्रेलिया में। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर एट।
जैव विकास बायो डेवलपमेंट को सर्वप्रथम किसने समझाया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए लैमार्क ने। ठीक है, ये लैमार्क थे कौन? लैमार्क एक फ्रांस के वैज्ञानिक थे। ठीक है, और इसने इसे नहीं सर्वप्रथम जो वर्टिब्रेट और इनवर्टिब्रेट आपने सुना होगा, तो जो ये इनवर्टिब्रेट शब्द है, ठीक है, इनवर्टिब्रेट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग भी इन्होंने लैमार्क ने किया था। और इन्होंने ही 1802 ईस्वी में बायोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम उपयोग किया था। ठीक है, बायोलॉजी जो शब्द दिया हुआ है वो इन्हीं का दिया हुआ है, लैमार्क का ही। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number nine. Question number nine क्या कह रहा है, किस अंग्रेज को जहांगीर के द्वारा खान की उपाधि दी गई थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A captain Hawkins. ठीक है, देखिए अगर हम बात करते हैं कैप्टन हॉकिंस की, सर थॉमस रो की, एडवर्ड वेरी की, और साथ साथ एक और नाम याद रखिएगा विलियम फिंच। कौन? William Finch. ये जो चारों थे ये यूरोपियन यात्री थे और ये चारों जहांगीर के शासनकाल में ही भारत आए थे। लेकिन खान की उपाधि किसने दिया था? कैप्टन हॉकिंस ने दिया था। ठीक है, एक चीज और याद रखिएगा, यही जो जहांगीर था वो किसको मरवा दिया था? जो सिखों के पांचवें गुरु थे अर्जुन देव। ठीक है, सिखों के पांचवें गुरु जो थे अर्जुन देव, उसको मरवा दिया था। अच्छा, इसका मरवाने के पीछे रीजन क्या था? मरवाने के पीछे रीजन क्या था कि एक जहांगीर का बड़ा पुत्र था खुसरो जिसका नाम था। अब वो अपने पिता के विरुद्ध, मतलब जहांगीर के विरुद्ध क्या किया था? विद्रोह कर दिया था। और उसी में ये जो अर्जुन देव थे वो खुसरो की सहायता किए थे और इसी के कारण क्या किया था, अर्जुन देव को ये फांसी दिलवा दिया था। ठीक है, अगर जहांगीर की बात करते हैं तो एक और इंपॉर्टेंट बात इसे याद रखिएगा कि जहांगीर के समय को क्या बोला जाता है? चित्रकला का स्वर्ण काल भी कहा जाता है। चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। काकड़ापाड़ा परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी ताप्ती नदी। ठीक है, चलिए अगर ताप्ती नदी की बात करते हैं तो इससे जो काकड़ापाड़ा परियोजना है, इससे जो लाभान्वित राज्य हैं वो कौन से हैं? वो गुजरात है। अब ये ताप्ती नदी पर एक और परियोजना याद रखिएगा, उसका नाम है उकाई परियोजना। उकाई परियोजना भी ताप्ती नदी पर है। अगर गंडक नदी की बात करते हैं तो गंडक नदी पर एक परियोजना याद रखिएगा, गंडक नदी परियोजना। अगर चंबल नदी की बात करते हैं तो चंबल नदी पर याद रखिएगा चंबल परियोजना। और साथ साथ जिसमें सागर लगा हुआ होगा, जैसे कि गंगा सागर, जवाहर सागर, जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर, ये सब किस पे है? ये सब परियोजना चंबल नदी पर है। अगर ब्यास नदी की बात करते हैं तो ब्यास नदी पर यह है ब्यास परियोजना। ठीक है, ब्यास परियोजना। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। सबसे अधिक घनत्व वाला या भारी तत्व कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी ओसियम। देखिए अगर लेकिन अगर ऑप्शन में रहता है यूरेनियम तो आंसर हो जाता है यूरेनियम। ठीक है, क्योंकि यूरेनियम जो है वो सबसे भारी तत्व है। और अगर सबसे हल्का तत्व पूछेगा तब हो जाएगा हाइड्रोजन। ठीक है, अगर सबसे भारी तत्व तब यूरेनियम और सबसे हल्का तत्व तब हाइड्रोजन। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। अशोक का स्तंभ मेरठ से दिल्ली किसने लगवाया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A Firoz Shah Tughlaq. ठीक है, अगर हम फिरोज शाह तुगलक की बात करते हैं तो ये क्या किया था, अशोक का दो स्तंभ, एक कहाँ से, एक लाया था ये खीजाबाद का टोपरा गांव से। खीजाबाद एक जगह है, वहां एक गांव था टोपरा गांव, वहां से एक स्तंभ और दूसरा एक स्तंभ लाया था मेरठ से। इन दोनों जगह से एक एक स्तंभ ये उठा के दिल्ली में स्थापित कर दिया था फिरोज शाह तुगलक। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा फिरोज शाह तुगलक। साथ ही साथ फिरोज शाह तुगलक के बारे में एक चीज और याद रखिएगा कि इसको जो है सल्तनत काल का अकबर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सल्तनत काल का अकबर कहा जाता है, ठीक है। और ये इसको कल्याणकारी शासक भी कहा जाता है, कल्याणकारी शासक भी कहा जाता है। साथ ही साथ सर्वाधिक दासों की संख्या भी किसके समय पे थी, तो इसी फिरोज शाह तुगलक के समय पे थी। और इसने क्या किया था, एक चीज और याद रखिएगा, कभी-कभी बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में कि सिक्कों पर खलीफा का नाम किसने दर्ज करवाया था या किसने लिखवाया था, तो वो शासक था फिरोज शाह तुगलक ही, जिसने क्या किया था कि सिक्कों पर खलीफा का नाम लिखवाया था। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगर देखते हैं मोहम्मद बिन तुगलक की अगर बात करते हैं तो मोहम्मद बिन तुगलक को क्या बोला जाता है, बोला जाता था पागल, स्वप्नशील, रक्त पिचासु, ये सब मोहम्मद बिन तुगलक को कहा गया था। और इस समय एक चीज इंपॉर्टेंट बात ये याद रखिएगा कि इसी के समय मोरक्को यात्री, इसी के समय मोरक्को यात्री इब्न तूता, इब्न बतूता जो आया था भारत आया था, ठीक है। एक चीज और इससे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि इसकी मृत्यु पर, मतलब मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु पर एक इतिहासकारी, इतिहासकार था जिसका नाम था बदायूनी। बदायूनी ये लिखता क्या है, ये बदायूनी मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में लिखता था इसकी मृत्यु पे कि अंततः लोगों को उससे और उससे लोगों को मृत्यु मिल गई, मतलब अंततः लोगों को राजा से और राजा को प्रजा से मुक्ति मिल गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अकबर की। तो अकबर का बचपन का नाम क्या था, जलाल था, ठीक है। और हल्दी घाटी का युद्ध, हल्दी घाटी का एक युद्ध हुआ था अकबर के टाइम में फेमस 1576 में, किसके किसके बीच, महाराणा प्रताप और अकबर के बीच, जिसमें क्या हुआ था, अकबर विजयी हो गया था और अकबर का जो सेनापति था वो क्या था, मान सिंह था। कभी कभी ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि अकबर का सेनापति का नाम क्या था, तो वो क्या था, मान सिंह था, ठीक है। और अकबर के काल को ही क्या बोला जाता है, हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल बोला जाता है, हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल बोला जाता है। और अकबर क्या हुआ था, जब ये गुजरात विजय किया था तो इस गुजरात विजय के उपलक्ष्य में इसने उपलक्ष्य में क्या बनवाया था, बुलंद दरवाजा बनवाया था। बुलंद दरवाजा का निर्माण भी अकबर ने ही करवाया था। चलिए आगे देखते हैं बलबन के बारे में कुछ पॉइंट। तो बलबन के से इंपॉर्टेंट एक पॉइंट याद रखिएगा कि बलबन क्या किया था, रक्त और लौह की नीति चलवाई थी, रक्त और लौह की नीति चलवाई थी। उसके साथ साथ ही याद रखिएगा कि इसने एक फारसी त्यौहार भी मनाना स्टार्ट किया था, फारसी त्यौहार एक शुरू किया था जिसको बोला गया था नौरोज, नौरोज, ठीक है। और उसके बाद क्या हुआ था, और इसने एक नया सैन्य विभाग की स्थापना की थी जिसका नाम था दीवाने अर्ज, दीवाने अर्ज बनाया था। ठीक है, अगर हम बात करते हैं बलबन की, तो बलबन से एक और चीज पूछा जाता है कि बलबन अपनी पुत्री का विवाह किससे करवाया था? नसरुद्दीन महमूद से करवाया था। क्या नाम था उसका? देखिए बलबन अपनी पुत्री का विवाह किससे करवाया था? नसरुद्दीन महमूद, नसरुद्दीन महमूद से करवाया था। एक चीज इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, ये नसरुद्दीन महमूद के बारे में एक इंपॉर्टेंट बात याद है कि एक ऐसा सुल्तान था जो टोपी सिलकर अपना जीवन निर्वाह करता था। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि कौन ऐसा सुल्तान था जो टोपी सिलकर अपना जीवन निर्वाह करता है, तो वो था नसरुद्दीन महमूद, जिससे क्या था, बलबन का दामाद था। बलबन अपनी पुत्री का विवाह इससे करवाया था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जबलपुर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नर्मदा नदी। अगर हम चंबल नदी की बात करते हैं तो चंबल नदी पर एक इंपॉर्टेंट शहर है बसा हुआ कोटा। मूसी नदी की बात करते हैं तो मूसी नदी पर एक बसा हुआ है हैदराबाद। और अगर गोमती नदी की बात करते हैं तो गोमती नदी पर बसा हुआ है लखनऊ और जौनपुर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कह रहा है अवतल लेंस हमेशा किस प्रकार का प्रतिबिंब बनाते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, आभासी प्रतिबिंब। देखिए याद रखिएगा, अवतल लेंस पे चाहे वस्तु कहीं भी रखा जाए वो हमेशा क्या बनेगा, आभासी बनेगा। ठीक है, चाहे वस्तु कहीं भी रखा जाए प्रतिबिंब हमेशा आभासी बनेगा। ठीक है, सीधा बनेगा और वस्तु से छोटा बनेगा, वस्तु से छोटा बनेगा। ठीक है, अगर लेंस की क्षमता की बात करते हैं तो लेंस की क्षमता को किस में मापा जाता है, डायोप्टर में मापा जाता है, इसका एसआई यूनिट डायोप्टर है। और अगर हम उत्तल लेंस की बात करते हैं तो उत्तल लेंस की जो क्षमता होगी वो हमेशा धनात्मक होगी। और अगर अवतल लेंस की बात करते हैं तो अवतल लेंस की जो क्षमता होगी वो हमेशा ऋणात्मक होगी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। निम्न में से किसका मकबरा भारत से बाहर स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जहांगीर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। भारतीय रेलवे ने ऑनलाइन टिकट बुकिंग की सुविधा शुरुआत कब से की थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दो हज़ार दो। क्यों? क्योंकि तीन अगस्त, तीन अगस्त दो हज़ार दो को ही सबसे पहले ऑनलाइन टिकट बुकिंग की सुविधा शुरुआत की गई थी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। सती प्रथा को किसने अवैध घोषित किया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो है option number C, Lord William Bentinck. देखिए ये लॉर्ड विलियम बेंटिक जो थे वो किसके सहयोग पे, राजा राम मोहन राय के सहयोग पे ही अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को कब कर, क्या कर दिया था, समाप्त कर दिया था। और ये जो लॉर्ड विलियम बेंटिक है यही क्या है, भारत का पहला गवर्नर जनरल कहलाया। ठीक है, और एक चीज और इसके लॉर्ड विलियम बेंटिक से इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, इसी के समय पर मैकाले की अनुशंसा पे, किसकी अनुशंसा पे, मैकाले की अनुशंसा पे अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया गया। तो ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम कब बनाया गया था, तो ये लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय ही और किसकी अनुशंसा पर, मैकाले की अनुशंसा पर बनाया गया था। चलिए बाद बाकी और दूसरे ऑप्शंस की बात करते हैं। अगर लॉर्ड कॉर्नवालिस की बात करते हैं तो इसने कॉर्नवालिस कोड चलाया था, साथ ही साथ अस्थायी बंदोबस्त की पद्धति लागू की थी, ठीक है। और इसी को क्या बोला जाता है? भारत में नागरिक सेवा का जनक बोला जाता है, नागरिक सेवा का जनक भी माना जाता है। चलिए अगर बात करते हैं लॉर्ड हेस्टिंग्स की, तो लॉर्ड हेस्टिंग के समय क्या हुआ था? इसके समय पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज हुआ था। वो क्या हुआ था कि 1816 ईस्वी में अंग्रेजों एवं गोरखा के बीच संगोली की संधि हुई थी। संगोली की संधि हुई थी किसके किसके बीच? अंग्रेजों और गोरखों के बीच, अंग्रेजों एवं गोरखों के बीच। और इसी के फलस्वरूप जो ओंगल नेपाल युद्ध चल रहा था उसका समाप्त हुआ था, उसका अंत हो गया था संगोली की संधि से, जो कि किसके किसके बीच हुई थी? अंग्रेजों एवं गोरखों के बीच 1816 में। चलिए बात करते हैं अगर राजा राम मोहन राय की, तो इनने तीन चार इनके रिलेटेड चीज याद रखिएगा कि इनने आत्मीय सभा का गठन किया था। आत्मीय सभा का गठन 1815 में, वेदांत कॉलेज का गठन इनने किया था 1825 में, और ब्रह्म समाज का गठन किया था 1828 में, ठीक है। तो तीन चीज याद रखिएगा, आत्मीय सभा का 1815 में, वेदांत कॉलेज का 1825 में और ब्रह्म समाज का 1828 में। किसने किया था? राजा राम मोहन राय ने। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 18। सिकंदर और पोरस के बीच किस नदी पर युद्ध हुआ था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, वितस्ता नदी, जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं, झेलम नदी भी बोलते हैं। और इसलिए इसका युद्ध जो सिकंदर और पोरस के बीच जो युद्ध हुआ था इसको झेलम का युद्ध भी बोला जाता है या फिर वितस्ता का भी युद्ध बोला जाता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं पोरस का, तो पोरस कौन थे? पोरस एक पंजाब का शासक था, ठीक है। जब सिकंदर आया था तो सब इससे लड़ाई हुआ था इसका, लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि पोरस हार जाता है, लेकिन फिर भी जो सिकंदर था वो क्या करता है कि पोरस की जो मतलब संपत्ति थी या पोरस का जो जगह था वो उसे वापस लौटा देता है, उसकी बहादुरी से प्रभावित होकर। सिकंदर पोरस की बहादुरी से इतना प्रभावित हो जाता है कि उसको सब कुछ लौटा देता है। अगर हम बात करते हैं सिकंदर का, तो सिकंदर क्या था? अरस्तु का शिष्य था, अरस्तु का शिष्य था। और इसका जो सेनापति था वो कौन है? सेलुकस निकेटर था, सेलुकस निकेटर था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 19। भारतीय रेल का स्लोगन क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्र की जीवन रेखा। कभी-कभी इंग्लिश में ही पूछ देता है तो याद रखिएगा, lifeline of the nation, lifeline of the nation, ये इंडियन रेलवे का स्लोगन है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जो कि है क्वेश्चन नंबर 20। विलियम बेंटिक भारत का गवर्नर जनरल किस चार्टर एक्ट के द्वारा बना? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा। देखिए 1833 के चार्टर एक्ट में हुआ क्या था कि जो बंगाल का गवर्नर जनरल था, जो बंगाल का गवर्नर जनरल था वो भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। तो इस तरह से विलियम बेंटिक जो था वो भारत का पहला गवर्नर जनरल बना, ठीक है। इसका शासनकाल था 1828 से लेकर 1835 के बीच, ठीक है।
और इसी चार्टर एक्ट 1833 के तहत ही एक चीज और याद रखिएगा कि लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में प्रथम विधि आयोग की गठन हुआ था। किसकी अध्यक्षता में? लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में प्रथम विधि आयोग का गठन भी हुआ था 1833 के चार्टर अधिनियम के तहत ही। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पे। एड्स की बीमारी एक विषाणु से होती है जिसका नाम है, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A H T L V triple one. ठीक है, देखिए अगर एच टी एल वी की बात करें तो एच टी एल वी होता है human T lymphotropic lymphotropic retrovirus, retrovirus, human T lymphotropic retrovirus. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 22। किस राज्य ने बेरोजगार युवाओं की सहायता के लिए होप, होप पोर्टल लॉन्च किया? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा उत्तराखंड, यानी ऑप्शन नंबर ए। देखिए अगर होप की हम बात करते हैं तो होप का फुल फॉर्म है helping out, helping out people everywhere, everywhere. ठीक है, और इसको लॉन्च कौन किया? उत्तराखंड किया। उत्तराखंड की अगर हम कैपिटल की बात करते हैं तो इसका कैपिटल देहरादून है। ठीक है, और इसके जो अभी प्रेजेंट में मुख्यमंत्री हैं वो कौन है? त्रिवेंद्र सिंह रावत, त्रिवेंद्र सिंह रावत। और इसके जो अभी गवर्नर है, राज्यपाल है, वो कौन है? बेबी रानी मौर्य, बेबी रानी मौर्य। चलिए अगर बात करते हैं हम यूपी की, तो यूपी में एक योजना चल रहा है, कन्या सुमंगलम योजना, कन्या सुमंगला योजना। और एक और इसे याद रखिएगा, एक जिला एक उत्पाद योजना, एक जिला एक उत्पाद योजना। अगर हम बात करते हैं हिमाचल प्रदेश की, तो हिमाचल प्रदेश में एक योजना चल रहा है, उसको बोला जाता है मेघा प्रोत्साहन योजना। ठीक है, मेघा प्रोत्साहन योजना। चलिए अगर बात करते हैं हम आगे, इसका नेक्स्ट ऑप्शन है राजस्थान। राजस्थान में भी एक दो इंपॉर्टेंट योजना याद रखिएगा। वो सबसे पहला क्या है? सबसे पहला है अन्नपूर्णा दुग्ध योजना, अन्नपूर्णा दुग्ध योजना। और इसने एक और साथ ही साथ वैदिक शिक्षा बोर्ड का गठन किया है राजस्थान, वैदिक शिक्षा बोर्ड का गठन भी राजस्थान ने किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 23। किस देश ने सोशल डिस्टेंसिंग सुनिश्चित करने के लिए आई फील यू नामक ब्रेसलेट लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए इटली। ठीक है, देखिए ये है क्या ब्रेसलेट? ये ब्रेसलेट एक तरह से जो है वो रेडियो सिग्नल पे काम करता है। किस पे? रेडियो सिग्नल पे काम करता है, जो एक दूसरे के पास अगर आप नज़दीक आ जाइएगा तो वो आवाज़ करने लगेगा और फिर वो आपको याद दिलाएगा कि आप क्या हैं, आप सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर रहे हैं। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा इटली, ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 24। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की नई महानिदेशक कौन बनी है? तो इसका जो सही आंसर है वो होगा option number D B Vidyavati. ठीक है, इसका जो सही आंसर है वो है option number D, B Vidyavati. ठीक है, अगर हम बात करते हैं आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का, तो इसका जो गठन हुआ था वो 1861 में हुआ था। कब? 1861 में। और इसका जो हेडक्वार्टर है मतलब मुख्यालय है वो न्यू दिल्ली में है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 25, जलियांवाला बाग नरसंहार के लिए उत्तरदायी जनरल डायर को किसने मारा था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number D, Udham Singh ने। ठीक है, देखिए अगर जलियांवाला बाग की बात करते हैं तो ये कब हुआ था? 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को, 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था। लेकिन ये जलियांवाला उधम सिंह ने इसे जनरल डायर को कब मारा था? इन्हें मारा था 13 मार्च 1940 को, 13 मार्च 1940 को। ये जो 13 अप्रैल 1919 को हुआ था, और यही जलियांवाला बाग के कारण इसी के विद्रोह में महात्मा गांधी ने केसर ए हिंद की उपाधि वापस लौटा दी थी, केसर ए हिंद की उपाधि वापस लौटा दी थी। साथ ही साथ याद रखिएगा कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने भी सर की उपाधि वापस लौटा दी थी। तो ये कभी-कभी क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने किसकी उपाधि वापस लौटा दी थी जलियांवाला बाग के समय, तो सर की उपाधि वापस लौटा दी थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 26, हर्ष के द्वारा कौन सी पुस्तक नहीं लिखी गई है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, मुद्रा राक्षस। ठीक है, ये मुद्रा राक्षस किनकी रचना है? ये विशाख दत्त की रचना है। इसमें जनरली वो, अ, विशाख दत्त द्वारा लिखी गई है, और क्या किसमें लिखी गई है? संस्कृत भाषा में लिखी गई। इसमें वो जनरली चाणक्य के बारे में लिखा गया है, उनके बारे में। चलिए बात बाकी अगर हम बात करते हैं नागानंद, प्रियदर्शिका, और साथ ही साथ एक चीज़ और याद रखिएगा रत्नावली, ये तीनों बुक का नाम याद रखिएगा, नागानंद, प्रियदर्शिका और रत्नावली, इन तीनों के कौन किस लिखे हैं? ये हर्षवर्धन के द्वारा रचित है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं अगर हर्षवर्धन की, तो हर्षवर्धन की बात अगर करते हैं तो ये भारत का अंतिम हिंदू सम्राट इन्हें कहा गया है, भारत का अंतिम हिंदू सम्राट इन्हें कहा गया है। ठीक है, और एक चीज़ और इनसे इंपॉर्टेंट याद रखिएगा कि हर्षवर्धन जो थे हर एक पाँच वर्ष पर, हर एक पाँच वर्ष पर प्रयाग संगम पर, प्रयाग संगम पर एक परिषद का आयोजन करवाते थे। उस परिषद का नाम था महामोक्ष परिषद। ठीक है, महामोक्ष परिषद नामक एक समारोह का आयोजन करवाते थे हर एक पाँच वर्ष पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा question number 27, J J Thomson को किसकी खोज के लिए भौतिकी में नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी इलेक्ट्रॉन। ठीक है, अगर न्यूक्लियस की बात करते हैं तो इसकी खोज किसने की है? रॉबर्ट ब्राउन ने किया है। ठीक है, रॉबर्ट ब्राउन ने। अगर प्रोटॉन की बात करते हैं तो प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड ने किए हैं। ठीक है, और अगर न्यूट्रॉन की बात करते हैं तो न्यूट्रॉन का खोज किसने किया है? चैडविक ने किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है question number 28। Hindustan socialist republic, republican army के संस्थापक नेताओं में से कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number C Bhagat Singh. और कब किए थे? 1928 में किए थे, याद रखिएगा 1928 में किए थे। ठीक है, एक इससे चीज इंपॉर्टेंट याद और याद रखिएगा कि अगर हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की बात करेगा तब हो जाएंगे 1924 में उसका गठन हुआ है और उसका गठन किए थे सचिंद्र सान्याल ने। किसने किया था? सचिंद्र सान्याल ने। तो अगर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी का पूछेगा तब 1928 में भगत सिंह, लेकिन अगर हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के बारे में पूछेगा तब हो जाएगा 1924 में सचिंद्र सान्याल ने। ठीक है, अगर बी आर अंबेडकर की बात करते हैं तो इनसे एक इंपॉर्टेंट पार्टी का आप नाम याद रखिएगा, वो है स्वतंत्र श्रमिक पार्टी। स्वतंत्र श्रमिक पार्टी का इनने गठन किया था 1936 में। ठीक है, अगर सुभाष चंद्र बोस की बात करते हैं तो ये फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किए थे कब? 1939 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब आदर्श गैस की ऊर्जा आधारित होती है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा मोल की संख्या पे। ठीक है, देखिए एक मोल बराबर आपने जानते ही होंगे कि six point zero two two into ten to the power twenty three है, और इसी को क्या बोला जाता है? एवोगैड्रो संख्या भी बोला जाता है, एवोगैड्रो नंबर भी बोला जाता है। ठीक है, और इस मोल को कब 1967 में इकाई के रूप में स्वीकार किया गया था। अगर हम आदर्श गैस की बात करते हैं तो आदर्श गैस वो होता है जो आदर्श गैस समीकरण को फॉलो करता है, और समीकरण वो है क्या? वो है P V is equal to N R T होता है। ठीक है, यहाँ पे पी क्या है? यहाँ पे पी प्रेशर है, दाब, वी क्या है? वॉल्यूम, आयतन, एन की अगर बात करते हैं तो एन क्या है? मोलों की संख्या, आर की अगर बात करते हैं तो आर क्या है? आर है कांस्टेंट, मतलब आदर्श गैस नियतांक, जिसकी वैल्यू होती है eight three one four joule per kilo mole, ठीक है, जूल पर केल्विन मोल। और अगर टी की बात करते हैं तो टी क्या है यहाँ पे? टेम्परेचर है, जिसको हम लोग केल्विन में लेते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि कोई है क्वेश्चन नंबर 30, भारतीय रेल दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, 16 अप्रैल को मनाया जाता है। ठीक है, देखिए 10 से लेकर 16 अप्रैल तक, 10 से लेकर 16 अप्रैल तक रेल सप्ताह मनाया जाता है। ठीक है, रेल सप्ताह मनाया जाता है, और ये 16 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? रेल दिवस मनाया जाता है। और उन्नीस सौ तिरपन में पहली बार रेल शताब्दी समारोह मनाया गया था। क्यों? क्योंकि अठारह सौ तिरपन में ट्रेन चली थी और उन्नीस सौ तिरपन में पहली बार रेल शताब्दी समारोह मनाया गया था। ठीक है, चलिए तो आशा करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा। Thanks for watching.